नमस्कार बच्चों, मैं doctor jitendra kumar marothia, associate professor इतिहास विभाग, सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर। बच्चों, हम मध्यकाल के इतिहास की बात कर रहे हैं, एमए फाइनल के स्टूडेंट्स, और कला और स्थापत्य जो अपना है सेवंथ बी, उस पेपर की बात कर रहे हैं। और अब हम बात कर रहे हैं वास्तुकला की, कि वास्तुकला में किस प्रकार से, अ, मध्य, अ, दिल्ली सल्तनत और उसके इतिहास के बारे में, अ, दिल्ली सल्तनत और उसके राजाओं ने वास्तुकला पर अपने, अ, जो है इमारतें निर्माण करके अपनी शैली से, भारतीय शैली के सम्मिश्रण से, अ, ऐतिहासिक इमारतों का निर्माण किया है और एक इतिहास के लिए पुरातत्विक सामग्री भी उपलब्ध करवाई। तो अब हम यहाँ पर सीधे बात करते हैं firoz tuglak की। firoz tuglak की के बारे में पढ़ रहे हैं। firoz tuglak आपको बता, मालूम है कि एक महान निर्माता था, सैंतीस वर्ष तक उसने शासन किया। भला ये कहना जाता है कि कुछ कल्याणकारी क्या भी किए गए, अनेक किले, शहरें, नगर, फर्ज, मस्जिदें और सरायें आदियों का भी उसने निर्माण कराया था। तो सिर्फ firoz tuglak के लिए बड़ा सभी इमारतें जो है अलीगढ़ के पत्थर के, अलीगढ़ के जो वहां थे वहां से लेके आया था और इसके कारण इमारतों को बनाने के लिए ना तो उससे आसानी से बढ़िया पत्थर उपलब्ध हो सकता था और नहीं, ये उसका, उसके पास इतना रुपया था, क्योंकि मोहम्मद तुगलक की जो विभिन्न योजनाएँ थी उसके पहले, हम जानते हैं मोहम्मद तुगलक बहुत योजनाओं का था तो बहुत धन खर्च हो गया था, तो इसलिए उसने सस्ते पत्थरों का उपयोग किया firoz tuglak ने। और डॉक्टर परमात्मा शरण यहाँ कहते भी हैं कि फिरोज पे इमारतों में ताजगी और सरलता के साथ साथ दृढ़ता और नीरस उपयोगिता का बड़ा विलक्षण सहयोग रहा है। अब firoz tuglak की इमारतों की बात करें तो दिल्ली में फिरोज शाह कोटला पांच, पांचवी दिल, उसने पांचवी दिल्ली बनाई और फिरोज कोटला जिसके नाम पर एक स्टेडियम भी इस, और इस ये क्षेत्रफल जो शाहजहाबाद नगर बसाया गया था बाद में, उससे भी क्षेत्रफल भी दुगला है। और फिरोज शाह कोटला के किलों के चारों ओर एक दीवार, दीवार थी भयंकर, जिसके सहत में शाही इमारतें रखी जाती थी। किले के अंदर एक सु-, शुद्धाकार द्विमंजिली इमारत भी थी और दस हजार व्यक्ति के नमाज पढ़ने की व्यवस्था इसमें थी। firoz tuglak ये एक बहुत बड़ा है firoz tuglak के समय में फिरोज शाह कोटला का। बच्चों इस बात का ध्यान रखिएगा अच्छी तरह से। और मस्जिदें की बात करें जहां पर, तो उसने, अ, काफी विशाल मस्जिदों का निर्माण कराया और, अ, खिड़की मस्जिद, बेगमपुरी मस्जिद, श्रीमल मस्जिद और ये, और याद रखिएगा मुस्लिम पारंपरिक, अ, जो है एक कुरान और क-, उसके नियमों की पालना में firoz tuglak बहुत मजबूत आदमी था। और इसके शासन की एक माइनस पॉइंट भी ये भी कहा जा सकता है कि उन्होंने दासों और ब्राह्मणों पर भी जो है जजिया लगाई। इसके पहले जजिया जो है इन दोनों पर मुक्त, अ, फ्री थी। तो ये उसके शासन की एक दृढ़ता या उसके शासन की एक ऋणात्मक, अ, बिंदु सामने आती है और इसलिए वजह से, अ, हम इस बात से जोड़ सकते हैं कि उसके समय में बहुत अधिक मस्जिदों का भी निर्माण हुआ था। खिड़की मस्जिद आकार में वर्गाकार होती थी, ढालू मस्जिद जो होती थी वो ऊपर की मंजिलों पर अधिक होती थी, नीचे मंजिलों पर होती थी। तो वीआईपी जो मुख्य आदमी थे वो अलग तर-, तर-, नमाज पढ़ते थे और जो, अ, साधारण व्यक्ति थे वो नीचे विशाल प्रांगण में नमाज पढ़ते थे। और छोटे-छोटे गुंबद से सुयो-, सुयोजित किया गया था बाहरी को। और एक बात और थी, फिरोज की सारे इमारतों में तहखाने उपलब्ध हैं। बेगमपुरी मस्जिद के निर्माण में संगमरमर पत्थर का उसने लेके आया, लेकिन संगमरमर पत्थर का वो उपयोग ठीक तरीके से नहीं कराया। इसी प्रकार कलान मस्जिद रही तो फिरोज शाह का खुद का जो मकबरा है, अगर हम तो बात करें तो ये मकबरा भी लगभग 45 फीट वर्गीकृत में है और दिल्ली में है ये, और इसी फिरोज शाह कोटला दिल्ली में है, और इसमें बड़े बड़े मेहराब और बड़े बड़े दरवाजे हैं। संगमरमर का भीतर में उपयोग किया है, लेकिन बाहर जो है अलीगढ़ पत्थर का उपयोग किया गया है। दीवार के ऊपर एक अष्ट पहलू ड्रम है जिसके एक चपटे बहुत नुकीले गुंबद का प्रयोग है। दक्षिण की ओर से छोटा चबूतरा है जो पत्थर के कटघरे से घिरा हुआ है, जिसका डिजाइन अत्यंत सुंदर है। इसमें संगमरमर तथा लाल पत्थर का उपयोग किया गया है। तो यानी अलीगढ़ के लाल पत्थर और संगमरमर का दोनों का उपयोग उसने सुनिश्चित किया है। और जो फिरोज शाह का मकबरा है उसको एकमात्र वो है जो उसने उसने अलंकरण करने की कोशिश की गई है। खानेजा तेलंगानी का मकबरा, ये मकबरा निजामुद्दीन औलिया की दरगाह की दक्षिण में स्थित है। ये खानेजा तेलंगाना के पुत्र जो है जनान शाह ने बनाया था। इसके चारों ओर किला नुमा दीवारी है। ये जो औरंगजेब उसके सूबेदार रहे फिरोज शाह तुगलक के, और बड़ा ही सुंदर उपयोग किया गया है। इसके ऊपर गुंबद और चारों ओर एक नीचे डाटदार बरामदा है। इसका प्रमुख दोष छोटे गुंबद का नीचा और सपाट होना है, जिससे व्यक्ति भ्रमण करने के जाते हैं तो सिर टकरा जाते हैं। ये एक आम जो अपने को समस्याएं रहती है ऐतिहासिक इमारतों के भ्रमण के दौरान, वो इस खाने जहां तेलंगानी के मकबरे में हमको ज्यादा देखने को मिलती है। यद्यपि लाल पत्थर और सफेद पत्थर का उपयोग इसमें बहुत मिश्रित अवस्था में किया गया है। और फिर आता है कबरुद्दीन औलिया की मकबरा, इसे लाल गुंबद भी कहा गया है। ये कुतुब मीनार से आधे मील दूर उत्तर पूर्व में दिल्ली में ही है। ये मकबरा गयासुद्दीन तुगलक के मकबरे के समान ही है। खिलजी काल की सी जो है सजावट इसमें फिर नजर आती है। और इस इमारत में लाल पत्थर और संगमरमर दोनों का सम्मिश्रण है। इस इमारत को देखने से स्पष्ट हो जाता है कि समकालीन जो कारीगर फिरोज तुगलक कालीन शैली का, का परित्याग करके इमारत को सुसज्जित करने पर जोर देने लग गए थे। अब मैं आपको एक पंक्ति में सीधी सीधी बात करना चाहता हूं कि मस्जिदों को और मकबरों का निर्माण तो उस समय हुआ, लेकिन फिरोज तुगलक के समय सर्वाधिक मस्जिदों का निर्माण हुआ। यानी फिरोज तुगलक बड़े उदार और सैनिक अभियान में कमी वाले और कल्याणकारी राजा कहा करते थे, माने जाते थे इतिहास में, लेकिन उनके समय में मस्जिदों दो चीजें देखने की पड़ती है। मस्जिदों का निर्माण हुआ, मस्जिदों में आध्यात्मिक दृष्टि से विशाल प्रांगण बनाए गए और बाहर अलंकरण कम किए गए। दूसरा, उनकी जो शैली थी कि वो उस पर भी कर लगा दिया जाए उसमें, तो कहीं ना कहीं इस पर इस आध्यात्मिकता की भावना से उसको जोड़ लिया जाए कि मुस्लिम के शरा शरीयत के नियमों को कठोरता से बहुत विनम्रतापूर्वक पालन कराने में फिरोज तुगलक बहुत दृढ़ संकल्पित थे। धन्यवाद।